वाक्सीन्स को माना जाता है कि वो आपको बचाने के लिए हैं लेकिन एक बहुत सारे लोग है दुनिया में जो ये मानते हैं कि वैक्सीन्स डेंजरिस हैं वैक्सीन, आपकी इम्यून सिस्टम बहुत जादा खतरनाक सिस्टम बनाया है, उसमें billions of cells हैं, कोई soldier है, intelligent cells है, weapons factory है, तो हर रोज आपके अंदर किटानू जाते हैं, virus, bacteria और आपके इम्यून सिस्टम उनको मार देती है, तो आपको पता भी नहीं चलता, लेकिन अगर कोई infection ख जो कि basically missile जैसी होती है, वो target organs वहाँ पर जाके bacteria virus को मार देती है, लेकिन इसको समय लगता है, इसको कुछ दिन लगते हैं, और तब तक आपके खिलाफ वो virus bacteria काफी damage कर चुका होता है, इसलिए आपको बहुत सारा damage हो जाता है, जो आपको मारता है, नहीं वो आपको strong नहीं क तब आपके immune system वो weapons factory से एक तरीके के memory cell बना लेंगे, ये memory cells आपके body के अंदर sleep में रहते हैं, और जब भी याद करके रखते हैं, जब भी ऐसा कोई virus आता है वापस आपके शरीर के अंदर वोई virus, तो ये activate हो जाते हैं दुबारा, और ये activate करके आपके body के अंदर antibody production धुआ अधार तरीके से तयार कर देते हैं, और आपकी बारी इतना जल्दी होता है, कि आपकी body को नुकसान करने का virus के पास कोई मौका नहीं बचता, और आप जो है उस virus के bacteria के खिलाफ immune हो जाओगे, जिन्दगी भर के लिए, और इसी वजए से चोटे बच्चे बार बार बीमार ह चोटे बच्चों में इतनी सारी बिमारी नहीं होती है, जबके बड़ो में ये immunity होती है, collective herd immunity होती है, वाक्षीन काम कैसे करते हैं, आइए देखते हैं, अगर आप वाक्षीन की बात करेंगे, अगर आपने वाक्षीन को इन्फेक्शन से लिया, आपको होगी बिमारी और आ डालते हैं, मरा हुआ बैक्टेरिया, मरा हुआ वाइरस क्या होता है, आपकी immune system उसको बड़ी आसानी से मार देता है, और immune system मार देता है, उसके खिलाफ memories बना लेता है, और कभी-कभी हमें थोड़े से dangerous vaccines भी डालने पड़ जाते हैं, मानलो अगर हमने live vaccine डाल दिया, बहुत उसका छोटा भाई जो एकदम मासूम सी, उसका attenuated virus उसको मार देता है, इसका dangerous level बहुत कम हो, यह basic principle है दो vaccines के, अगर आप natural reaction बनाने कोशिश करोगे, तो क्या होगा, आपकी immunity फिर भी आएगी, लेकिन उसमें आपको बिमारी हो रही है, राइट, वाइरस जो है, हर साल कई viruses बदलते हैं, इसलिए हमें virus के vaccines भी हर साल बनाने पड़ते हैं, लेकिन viruses आपको protect करते हैं, कई बार जिंदगी भर, लेकिन हर virus का क्या दूसरा पार्ट होता है, वाइरस अच्छे, vaccine अच्छे भी है, लेकिन vaccines के side effects भी है, तो क्या होता है, अगर आपके बच्चों को risk हो गया vaccine के side effects का, अगर मान लीजे, अगर vaccines को बिमारी से compare करने की कोशिश करें, तो यह बहुत complicated है, क्योंकि millions of लोगों को vaccinate किया जाता है, बहुत करोडों लोगों को, लेकिन बिमार होते हैं सिर्फ हजारों, तो हो क्या जाता है, millions में अगर किसी थोटे मोटे side effects भी होते हैं, तो जादा number दिखता है, कि हाँ, एक लाग, दो लाग, दस लाग लोगों को बिमारी हो गई, वैक्सीन के वज़े से, लेकिन जो बिमारी है, वो कम होती जा रही है, तो बिमारीों की side effects को compare करना मुश्किल है, लेकिन पुराने जमाने 1963 के पहले अगर बात करें, तो हर बच्चे को literally measles होता था, इतने सारे लोगों को, 135 मिलियन लोगों को हर साल measles होता था, और measles dangerous होता था, कि बच्चे बिमार हो जाते थे, ICO तक पहुच जाते थे, advanced healthcare तक आ जाते थे, और इतनी सारे injection, इतने सारे vaccinations अब आ गये हैं, जिनके वज़े से आपको सोचने में लगता है, कि म मान लीजे कि, एक 10 million लोग हैं, उन लोगों को vaccination नहीं मिला, तो क्या होगा, उसमें से 9008,9198,000 लोगों को dangerous fever होगा, 80,800,000 लोगों को diarrhea हो जाएगा, 7,000,000 लोगों को ear infection हो जाएगा, और ये सिर्फ measles से, 6,000,000 लोगों को pneumonia होगा, और मान लीजे वो भी dangerous होता है, यानि 12,000 बच्चे मर सकते हैं उससे, 10,000 बच्चों को encephalitis हो सकता है, dangerous बिमारी दिमाग की, 30,000 बच्चों को SSPE करके बिमारी होती है, वो भी dangerous टाइप है उसका, उन से हो सकता है, और ये क्या है आपके बिमारी दिमाग को बिमार करती है, right तो अगर पूरे चीज को बात करें, तो 25,000,000 लोग बिमार होंगे, 22,500,000 लोग और 20,000 के आसपास बच्चे मर जाएंगे अगर vaccination नहीं की जाएगी, कभी भी measles की, right, और अगर कुछी ने vaccination को करके मार भी दिया, तो वो बहुत कमजोर रह जाएगा, कि भाई हम bacteria को मार भी या फिर भी अगली बार लड़ने के लिए उनमें शक्ती नहीं रहेगी, फिर अगली बार वो फिर भी बिमार रहेंगे बच्चे, इसलिए वैक्सिन नहीं करना अच्छी बात नहीं है, right, तो आपके बच्चों को बहुत मुश्किल होगी उस समय में, अगर वैक्सिन करवा थोड़े 5 लाग को आएगा, मान लिजे फिवर रैश आजाएगा, 10 लाग को फिवर आएगा, तो मान लिजे 100 बच्चों को एक अलर्जिक री रियाक्शन आ सकता है, और ये थोड़ा बहुत सीरियस हो सकता है, 10 बच्चों को उनमें से 10 बच्चों को जनाइटल इंफ्लामे इंफेक्शन हो सकता है, जो कि थोड़ा सीरियस साइड एफेक्ट है, लेकिन इसने कम लोगों में, याने हमने एक मिलियन लोगों को साइड एफेक्ट होते हुए देखें, और उसके बाद में, बिकॉज मेडिकल ट्रीटमेंट इतनी एडवांस होगी है, एक सो बीस लोगो उससे बच जाते हैं, लेकिन अगर ऑटिजम की बात करें, तो कई लोग मानते हैं, उससे ऑटिजम हो जाता है बच्चों को, लेकिन सारे ही मेडिकल रिसर्च उने प्रूफ किया है, कि ऑटिजम नहीं होता है, किसी भी वाइरस से, उसमें आपको कोई डबने की ज़रूत न वाइरस से, वाइरस से वाइरओने बात की बात करें डेथ रेट्स की, तो अगर हम इस वाइरी हार्ड यह बताना, कि हमने जिनको वाइक्सिनेट किया, दस मिलियन बच्चों में से, कोई एक भी बच्चा मर गया हो, इस वेरी वेरी डिफिकल्ट, लेकिन बाकी दूसरी तर हैं और मीजल्स इतनी डेंजरस बिमारी है कि वह आपके बच्चों को लेटरली वैक्सीन नहीं करेंगे तो खतरनाक तरीके होती है इतनी सारे यहने सिर्फ 2017 में आप मानेंगे ग्यारा लाख लोग बच्चे मरे थे उससे और तीन सो बच्चे आज के आज मान लेजिए हर बार मरते हैं मीजल्स से और एवन एक बच्चा जो इस वीडियो के चालू होते भी मर जाएगा वैक्सीन को आप कंपेर कर से के स सीद बैल पहने अपको कभी ऐसा हो सकता है सीड बैल के वज़े से मोत हो जाए है लेकिन चाहेएं का चाहेंगे आपको आपका बच्चा सीड बैल ना पहनें आए ऐसा नहीं चाहेंगे रuこれで पर यह बहुत हो सकता है मे Soonरी दुस्ष्रों को सूर्श करवाना क्योंकि इसी 0.2% के उपर बच्च वैक्σιनेट होंगे टो वाइरस फैल में युश नहीं पाए गा और आप के बच्चे पहुंच लिए जादा से जादा बच्चे में हो ने चाहिए यह है 95% अबब वैक्सिनेट होंगे तो हर्ड इम्यूनिटी हो जाती है तो जिनको वैक्सीन जो नहीं लगवा सकते हैं उनको वैक्सीन लगवानी दूसरों कुछ चाहिए तो अगर आप कंपेर करेंगे ऐसे लोग जो वैक्सीन के खिलाफ बोलते हैं को यह बोलते हैं को उल्टा मैं ऍेपटनिट वैक्सीन्स आप के बच्चों के लिए वह आपके बच्चों को कोई नुकसान में पहुंचा आते हैं अपने वैक्सीन से मत दूर रहिएगा वैक्सीन के बागार वह बिमार हो सकते हैं और जादा बच्चे पुरानी बिमारियां जो खदम होने लगी है mots वापस आ सकती हैं अगर हम वक्सीन से लगाना बंद कर दें तो वक्सीन बहुत जरूरी एंए एक अकेला वो पावरफूल टूल है आपके पास जो खतरनाक से खतरनाक बिमारीं से आपको बचाएगा तो वक्सीन जरूर लगाना है अपने बच्चों को भी खुद को भी वक्स झाल, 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 झाल